So guys Indian bike driving 3D के कुछ ऐसे चीट कोड्स जो कि नए अपडेट में गेम के अंदर ऐड हुए हैं। एंड ऑफ कोर्स ये आप में से बहुत सारे बंदों को नहीं पता, तो वो सारा कुछ मैं आपको भी इस वीडियो में दिखाने वाला हूँ। तो वीडियो को एंड तक देखते रहना एंड I hope कि आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। ओके गाइस, तो नए अपडेट में ना गेम के अंदर बहुत सारे डायनासोर को ऐड किया गया है। तो जैसे कि आप अगर फाइव जीरो डायल करते हो तो आपके सामने यहाँ पे एक छोटा सा डायनासोर स्पॉन हो जाएगा जिसका नाम है वेलोसिरैप्टर। एंड ये भाई आपको अटैक नहीं करता, ये बस यहाँ वहाँ घूमता रहता है और देखने में ना भाई बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। बट अगर आप चाहते हो कि भाई ये थोड़ा सा ना छोटा डायनासोर है, आपको एक बहुत ही बड़ा डायनासोर चाहिए, तो आप यहाँ पे ना फाइव वन डायल कर सकते हो। एंड फाइव वन डायल करने के बाद आपके सामने यहाँ पे एक बहुत ही बड़ा डायनासोर स्पॉन हो जाएगा जिसका नाम है टी रेक्स। एंड ये भी भाई आपको अटैक नहीं करता, ये भी भाई यहाँ वहाँ घूमता रहता है। बट अगर आप चाहते हो कि भाई आपको इससे भी ज़्यादा और भी बड़ा डायनासोर चाहिए तो आप यहाँ पे ना फाइव टू डायल कर सकते हो। एंड फाइव टू डायल करने के बाद यहाँ पे एक और भी बड़ा डायनासोर स्पॉन हो जाएगा जिसका नाम है स्पाइनोसोरस। एंड ये भाई अटैक करता है, बट उसके लिए आपको ना RGS TOOL की मदद से इसको कमांड देना पड़ेगा, तब जाके ये अटैक करेगा। बट अगर आप चाहते हो कि भाई आपको ये वाला डायनासोर भी थोड़ा सा छोटा लग रहा है तो आप यहाँ पे ना फाइव थ्री डायल कर सकते हो। एंड फाइव थ्री डायल करने के बाद यहाँ पे एक और भी बड़ा डायनासोर आ जाएगा जिसका नाम है ब्रैकियोसोरस। एंड ये गाइस स्पाइनोसोरस की तरह ही आपको अटैक करता है, बट उसके लिए भी आपको RGS TOOL के थ्रू इसको कमांड देना पड़ेगा। ऑल राइट गाइस, ये तो हो गए हमारे सारे डायनासोर वाले चीट कोड्स। एंड अभी मैं आपको दिखाने वाला हूँ थोड़े से छोटे एनिमल्स के चीट कोड्स। तो जैसे कि आप अगर यहाँ पे फाइव जीरो फाइव जीरो डायल करते हो तो आपके सामने यहाँ पे एक छोटा सा डायनासोर स्पॉन हो जाएगा। एंड येस गाइस, इसका भी नाम यार वेलोसिरैप्टर है। बट इसका एक खास बात यह है कि आप इसके ऊपर बैठ के ना राइड कर सकते हो, और पिछले वाला जो वेलोसिरैप्टर था उसके ऊपर आप बैठ के राइड नहीं कर सकते थे। एंड नेक्स्ट अगर आप यहाँ पे सिक्स हंड्रेड डायल करते हो तो आपके सामने यहाँ पे एक डॉग स्पॉन हो जाएगा। एंड ये कोई ऐसा वैसा डॉग नहीं है भाई, इसके ऊपर आप बैठ के ना राइड भी कर सकते हो। एंड यहाँ पे अगर आप टू हंड्रेड डायल करते हो तो आपके सामने एक हॉर्स स्पॉन हो जाएगा। सो, ये जो सारे एनिमल्स है ना ये पिछले अपडेट में भी थे, लेकिन नए अपडेट में ये जो डॉग है ना इसके ऊपर भी आप राइड कर सकते हो, जो कि मैं आपको अभी दिखाता हूँ। तो आपको सीधा इस डॉग के पास आना है और यहाँ पे एक डॉगी के पाव वाला जो सिंबल है ना इसके ऊपर टैप करना है, तो आप सीधा इसके ऊपर आ जाओगे। एंड भाई अभी इसको लेके ना आप कहीं पे भी जा सकते हो। और एक मस्त इंपॉर्टेंट बात, आप अगर किसी एनपीसी के सामने जाके ये जो मुक्के वाला सिंबल है ना इसको दबाते हो तो ये डॉगी भाई उस एनपीसी को काट भी लेगा। सो गाइस, ये तो हो गए हमारे सारे एनिमल्स वाले चीट कोड्स। अभी मैं आपको दिखाने वाला हूँ थोड़े से अलग टाइप के चीट कोड्स। तो जैसे कि आप अगर यहाँ पे टू जीरो थ्री जीरो डायल करते हो तो आपके सामने यहाँ पे ना बहुत सारे ज़ॉम्बी स्पॉन हो जाएंगे। एंड ये आपको ना अटैक भी करते हैं, जैसे कि ये देखो यहाँ पे मेरे सामने बहुत सारे ज़ॉम्बीज आ चुके हैं और ये मेरे को अटैक भी कर रहे हैं। लेकिन आप इसको ना डीएक्टिवेट भी कर सकते हो, आपको बस यहाँ पे टू जीरो फोर जीरो डायल करना है तो ये ना डीएक्टिवेट हो जाएंगे। बट उसके लिए आपको ना यहाँ से थोड़ा सा दूर जाना पड़ेगा, तब जाके ये यार डीएक्टिवेट होंगे। अगर आप यहीं पे ही रहते हो ना तो ये भाई आपका पीछा नहीं छोड़ने वाले, ये आपको मार के ही दम लेंगे।
एंड नेक्स्ट अगर आप यहाँ पे one two three four five dial करते हो ना तो यहाँ पे जो एनपीसीज है ना वो थोड़े से बढ़ जाएंगे। जैसे कि मान लो पहले आपको यहाँ पे ना एक दो लोग ही देखने को मिलते थे, लेकिन ये डायल करने के बाद आपको यहाँ पे दो तीन चार पांच लोग यहाँ पे देखने को मिलेंगे। एंड नेक्स्ट अगर आप यहाँ पे ना five four three two one dial करते हो तो यहाँ पे जो ट्रैफिक है ना वो थोड़ा सा बढ़ जाएगा। जैसे कि मान लो पहले आपको यहाँ पे ना एक दो गाड़ियाँ ही देखने को मिलती थी, लेकिन ये डायल करने के बाद आपको यहाँ पे दो तीन चार पांच गाड़ियाँ देखने को मिलेंगी। एंड नेक्स्ट गाइस यहाँ पे नए अपडेट में ना वाटर व्हीकल्स को भी ऐड किया गया है। तो अगर आप यहाँ पे ना थ्री जीरो जीरो वन डायल करते हो तो आपके सामने यहाँ पे एक बोट स्पॉन हो जाएगा और आप इसको लेके ना पानी में मस्त चला भी सकते हो। और मेरे को जितना दूर याद है ना कि आप इसका कलर भी चेंज कर सकते हो, लेकिन वो मेरे को अभी याद नहीं है। तो अगर आपको पता है ना तो आप मेरे को कॉमेंट्स में जरूर से बताना। एंड नेक्स्ट गाइस यहाँ पे कुछ फ्लाइंग व्हीकल्स को भी ऐड किया गया है। तो जैसे कि आप अगर यहाँ पे 320 डायल करते हो तो आपके सामने यहाँ पे एक जेट स्पॉन हो जाएगा, जिसकी मदद से आप ना मस्त हवा में उड़ सकते हो। लेकिन ये ना थोड़े बड़े साइज का है, अगर आपको छोटे वाला साइज चाहिए ना तो आप अगर यहाँ पे 330 डायल करते हो तो आपके सामने एक छोटा जेट स्पॉन हो जाएगा। इसकी मदद से आप मस्त हवा में उड़ सकते हो। बस फर्क इतना है कि भाई वो बड़े साइज का है और ये छोटे साइज का है, लेकिन दोनों का स्पीड भाई एकदम सेम है। एंड नेक्स्ट गाइस अगर आप यहाँ पे ना फाइव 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 डायल करते हो तो आपके सामने यहाँ पे एक प्लेन स्पॉन हो जाएगा, जो कि आपको ज़्यादातर एयरपोर्ट में देखने को मिलता है। तो भाई ये रहा वो प्लेन, लेकिन भाई ये खुद ब खुद क्यों चल रहा है ये मेरे को नहीं पता। हो सकता है कि कोई ग्लिच है या फिर ये नीचे ढलान है, इसलिए इस वजह से ये भाई सामने की तरफ जा रहा है। भाई मेरे को कुछ समझ में नहीं आ रहा, लेकिन अगर आपको पता है ना तो आप मेरे को कॉमेंट्स में जरूर से बताना। ओके नेक्स्ट गाइस अगर आप यहाँ पे ना एट थाउजेंड डायल करते हो तो आपके सामने यहाँ पे एक हेलीकॉप्टर स्पॉन हो जाएगा। और ये हेलीकॉप्टर ना भाई दिखने में बहुत ही ज़्यादा अच्छा है, आप इसकी मदद से ना बहुत ही ऊंचाई पे भी उड़ सकते हो। लेकिन जो जेट पैक था ना उसकी मदद से आप उतने ऊंचाई पे शायद से नहीं उड़ सकते थे। और एक बार उस प्लेन को देखो भाई, वो जाते जाते किधर जा रहा है मेरे को खुद नहीं पता यार। मेरे को तो अभी लग रहा है कि ये कुछ ग्लिच वगैरह होगा, नहीं तो भाई इतना दूर कौन जाता है यार। ओके नेक्स्ट यहाँ पे मैं आपको कुछ व्हीकल्स के चीट कोड्स बताता हूँ जो कि नए अपडेट में गेम के अंदर ऐड हुए हैं। तो अगर आप यहाँ पे six six seven seven dial करते हो तो आपके सामने यहाँ पे एक जेसीबी स्पॉन हो जाएगा। एंड ये गाइस नए अपडेट में गेम के अंदर ऐड हुआ है। एंड इसको आप चला भी सकते हो और इसकी मदद से ना आप कहीं पे भी मिट्टी खोद सकते हो, मतलब जो भी काम इससे होता है वो आप कर सकते हो। एंड नेक्स्ट गाइस अगर आप यहाँ पे ना eight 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 zero dial करते हो तो आपके सामने यहाँ पे एक पिकअप ट्रक स्पॉन हो जाएगा जिसका नाम है हमर। और ये ना भाई दिखने में थोड़ा सा फोर्ड जैसा लग रहा है, I mean Ford की जो पिकअप ट्रक होती है ना ठीक वैसी सी लग रही है। और अगर आप यहाँ पे ना फोर जीरो फोर जीरो डायल करते हो तो आपके सामने यहाँ पे एक टैंक स्पॉन हो जाएगा। एंड ऑब्वियसली गाइस ये एक आर्मी टैंक है, इसकी मदद से आप फायर भी कर सकते हो और किसी को मार भी सकते हो। नेक्स्ट गाइस अगर आप यहाँ पे ना one two one two dial करते हो तो आपके सामने यहाँ पे एक ट्रक स्पॉन हो जाएगा, बट इसके पीछे ना वो ट्रेलर नहीं रहेगा। अगर आपको ट्रेलर चाहिए ना तो आपको zero one two one two dial करना पड़ेगा, तब जाके भाई ट्रक के साथ एक ट्रेलर भी आ जाएगा। सो यहाँ पे देखो, यहाँ पे मैंने zero one two one two dial कर दिया है और यहाँ पे ट्रेलर के साथ एक ट्रक स्पॉन भी हो चुका है। तो अगर आपको सिर्फ ट्रक चाहिए तो आप one two one two dial करना, एंड अगर आपको ट्रेलर के साथ ट्रक चाहिए तो आप zero one two one two dial करना।
एंड नेक्स्ट गाइस अगर आप यहाँ पे 606 डायल करते हो तो आपके सामने यहाँ पे एक फायर ट्रक स्पॉन हो जाएगा। इसकी मदद से आप दो काम कर सकते हो, एक अगर किसी के घर पे यार आग लगी है तो आप उसको बुझा सकते हो, और दो अगर आपको नहाना है तो आप इससे नहा भी सकते हो। एंड नेक्स्ट गाइस अगर आप यहाँ पे 100 डायल करते हो तो ऑब्वियसली यहाँ पे एक पुलिस कार स्पॉन हो जाएगा। बट ये ना थोड़ा सा छोटा सा है, और अगर आपको लगता है कि भाई आपको थोड़ा सा बड़े वाला पुलिस का कार चाहिए तो आप यहाँ पे ना 101 डायल करना, तो यहाँ पे एक एसयूवी पुलिस कार स्पॉन हो जाएगा। बट यार ये मैंने ना थोड़ा सा गलत स्पॉन कर दिया, मेरे को थोड़ा सा पीछे जाके स्पॉन करना था, बट जो भी हो यार दिखने में तो मस्त लग रहा है। एंड नेक्स्ट गाइस अगर आपको थार चलाने का बहुत ज़्यादा शौक है या फिर थार आपको बहुत ज़्यादा पसंद है तो आप यहाँ पे ना 9191 डायल कर सकते हो एंड आपके सामने एक थार स्पॉन हो जाएगा। बट ये ना नॉर्मल थार है, इसके ऊपर ज़्यादा कुछ कस्टमाइजेशन आप तो नहीं कर सकते, लेकिन अगर आपको एक मॉडिफाइड थार चाहिए तो आप यहाँ पे ना 9090 डायल करना, तो आपके पास यहाँ पे एक मॉडिफाइड थार स्पॉन हो जाएगा। भाई ये थार ना उस थार से थोड़ा सा बड़ा है, और इसके व्हील्स देखो और उसके व्हील्स देखो भाई, इसके मुकाबले उसके व्हील्स यार बहुत ही ज़्यादा छोटे हैं। बाकी आपको कौन सा वाला थार ज़्यादा पसंद आ रहा है मेरे को कमेंट्स में जरूर से बताना। एंड नेक्स्ट अगर आप यहाँ पे 3100 डायल करते हो तो आपके सामने यहाँ पे एक बुलेरो कार स्पॉन हो जाएगा। और अगर आप यहाँ पे 2020 डायल करते हो तो आपके सामने यहाँ पे फोर्ड एंडेवर जो कार है ना वो कार स्पॉन हो जाएगा। और अगर आपको भाई फॉर्चूनर बहुत ज़्यादा पसंद है तो आप यहाँ पे ना 1001 डायल करना, तो आपके सामने यहाँ पे फॉर्चूनर की जो लेजेंडर है ना वो यहाँ पे स्पॉन हो जाएगा। बट यार अगर आप चाहते हो कि आपको ये वाला फॉर्चूनर भी चाहिए और नॉर्मल वाला जो फॉर्चूनर है वो भी चाहिए तो आपको यहाँ पे ना 1000 डायल करना है, तो यहाँ पे जो नॉर्मल वाला फॉर्चूनर है ना वो भी यहाँ पे स्पॉन हो जाएगा। बाकी भाई दोनों ही कार ना बहुत ही ज़्यादा मस्त है, लेकिन आपको इन दोनों में से कौन सी कार बहुत ज़्यादा पसंद है मेरे को कॉमेंट्स में जरूर से बताना। एंड नेक्स्ट गाइस अगर आप यहाँ पे 333 डायल करते हो ना तो आपके सामने यहाँ पे एक स्कॉर्पियो स्पॉन हो जाएगा। एंड ये भाई रेड कलर का है जो कि दिखने में ना मस्त लग रहा है। और अगर आप यहाँ पे 444 डायल करते हो ना तो आपके सामने एक और स्कॉर्पियो स्पॉन हो जाएगा, बस इसका मॉडल अलग है, ये स्कॉर्पियो एस इलेवन है। एंड नेक्स्ट गाइस अगर आप यहाँ पे 6666 डायल करते हो ना तो आपके सामने यहाँ पे एक रेंज रोवर स्पॉन हो जाएगा। बट इस कार में ना यार थोड़ा सा ग्लिच है, इसलिए जब आप इसको स्पॉन करते हो ना तब ये थोड़ा सा उछल जाता है। बाकी आप इसको ना मस्त चला सकते हो, भगा सकते हो, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। सो गाइस आज के लिए बस इतना ही। और भी बहुत सारे सुपर कार्स के चीट कोड्स हैं एंड बहुत सारे बाइक्स के भी चीट कोड्स हैं जो कि आपको मैं नेक्स्ट वीडियो में बताने वाला हूं। तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लेना एंड बेल नोटिफिकेशन को भी ऑल पे जरूर सेलेक्ट कर देना। So thank you so much for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।